This project has reached its max bidding limit Trulancer में काफी सारे लोग इस problem को face कर रहे है और इस related काफी सारे comments भी मुझे कई दिनों से आ रहे थे तो इसी के उपर आज हम बात करेंगे Hi friends, मरा नाम है राजदी मिसरा और आप देख रहे हैं Your Technical Guide YouTube channel Mac Freelancer हूँ और Trulancer के साथ-साथ काफी सारे freelancing website में काम कर चुका हूँ और इस problem को मैंने भी face किया है तो जो questions आपके आ रहे थे अगर हमें इस तरीके का कोई message सो हो जिसमें बताया जाए कि max bidding limit जो है वो complete हो चुका है आप इस project पे bid place नहीं कर सकते तो क्या हम किसी तरीके से उस पे bid place कर सकते जी नहीं आप उस पे bid place नहीं कर सकते और उस पे bid place करने का कोई फायदा भी नहीं है Trulancer में काफी सारे जो beginners होते है वो क्या गलती करते है एक skill को search करते है मान लीज़े आप data entry करना चाहते हो तो आप उपर data entry search करते हो या side में skill का जो category है वहाँ पे जाके data entry select कर लेते हो वहाँ पे काफी सारे projects आपको सो होते है उन projects का आप time नहीं देखते हो कि कब वो project post किया गया है मैंने ये भी देखा है जो screenshot मुझे facebook page में भेजे जाते है कि इस project पे ये message हो हो रहा है मैंने देखा ये वो project दो मेहने पुराना है एक मेहना पुराना है तो इस तरीके के projects पे भी आप bid place करते हो तो अगर आप उतना पुराना एक project पे bid place करोगे तो कैसे आपको काम मिलेगा आप खुद सोच के देखिए अगर कोई client freelancing website में आता है किसी freelancer से काम करवाने तो उसका काम urgent है वो क्या चाहेगा वो काम 2-3 दिन के अंदर या maximum 7 दिन के अंदर complete हो जाए अगर बहुत कोई बड़ा काम ना हो बड़ा project ना हो, एक website development ना हो android app development ना हो या कोई animation का काम ना हो तो client चाहेगा वो 2-3 दिन के अंदर ही complete हो जाए बट आप क्या करते हो आप किसी एक ऐसे project को find करते हो जो 4-5 दिन पहले, 7 दिन पहले या उससे भी पहले post हो चुका है, उसपे बहुत सारे bid already placed हो चुका है max bidding limit जो है वो complete हो चुका है आप उसपे bid place करने का कोशिस कर रहे हो क्यों कर रहे हो क्योंकि उसपे कोई फायदा भी नहीं हो रहा है आपका bid भी loss जाएगा अगर bid मान लिजे place हो भी जाता है आप ऐसा कोई एक project find कर चुका है जो बहुत पहले post किया गया है आप उसपे bid place भी कर देते हो क्या फायदा कुछ नहीं आपको वो काम नहीं मिले वाला है क्योंकि जब भी कोई client freelancing website में एक project post करता है तो किसी एक freelancing website में वो project post नहीं करता है freelancer हो गया freelancer.com हो गया fiber हो गया upwork हो गया guru.com हो गया 99 design हो गया इस तरीके के कई freelancing website में वो project post कर देता है और जहां से भी उसको पहले एक अच्छा freelancer मिल जाता है trustable freelancer मिल जाता है वही से वो उसको hire कर लेता है और इस तरीके का जो client होता है वो बाकि जितने भी freelancing website में उसने project post किया था वहां से वो project को delete करना कभी कभी या ज्यादा तर भूल जाता है क्योंकि उसको delete करने का जरूरत भी नहीं है तो उन तरीके के projects पे आप जाके बाद में 2-3 दिन बाद, 4-3 दिन बाद या उससे भी ज्यादा time के बाद आप project bid place करते हो आपका bid भी खराब होता है और उससे आपको काम भी नहीं मिलता है इसलिए जब भी किसी project को आप open करो वहाँ पे time जरूर देख लेना अगर वो project 24 hours के अंदर है तो बहुत ही अच्छा है और try कीजिए जितना हो सके freelancing website में online रहने का अगर आप ज्यादा से ज्यादा देर तक online रहोगे आपका online presence भी बढ़ेगा और साथ ही ने ने प्रोजेक्ट जैसे ही post होता है दो मिनिट के अंदर पांच मिनिट के अंदर आप को 60 करों में bid place करने का इससे आपके काम मिलने के chances बहुत ही बढ़ जाते है अगर आप किसी project पे बहुत time के बाद bid place करते हो तो हो सकता है client जो है उससे पहले ही किसी freelancer को hire कर चुका है इसलिए ज्यादा time अगर निकल जाए 24 hours अगर complete हो जाए तो उसके बाद किसी project पे bid place ना ही करे तो अच्छा I hope video आपके लिए helpful रहा अगर अच्छा लगा है तो और like कर सकते हो कि और भी videos देखने के लिए आप channel को subscribe कर सकते हो मिलते हैं next video पर तब तक के लिए bye have a good day for you